नमस्कार दोस्तों, VNKD STUDY PORTAL के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम सब इस वीडियो में केंद्र सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, हम सब जो है केंद्र सरकार द्वारा 2014 से लेकर अब तक जितने भी महत्वपूर्ण योजना है, देखिए कुल 200 से अधिक महत्वपूर्ण योजना है, उन सभी योजनाओं को हम सब डेली जो है कवर करेंगे। और देखिए आज हम जो है पांच योजनाओं को पढ़ेंगे, जैसे प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, आत्मनिर्भर भारत अभियान, पीएम स्वनिधि योजना, नई शिक्षा नीति 2020। और देखिए इन योजनाओं के बारे में हम सब एकदम विस्तार से जानेंगे। और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप लोग अभी चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलिए हम सब शुरू करते हैं जो आज का पहला योजना है। देखिए आज का पहला योजना है पीएम स्वनिधि योजना। देखिए यह जो योजना है, सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं जितने भी योजनाएं हैं, देखिए यह कौन सी योजना, यानी योजना का नाम और कब लॉन्च किया गया, यानी लॉन्च की तारीख, और देखिए इस योजना का क्या उद्देश्य है, बस आप इन्हीं तीन बातों पर फोकस कीजिएगा। तो पहला हम सब यहाँ पर देखते हैं पीएम स्वनिधि योजना 2020 है। देखिए यह जो योजना, इसकी जो लॉन्च की तारीख है 18 जुलाई 2020 को देखिए यह योजना लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा। और देखिए इसका जो उद्देश्य है, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि एक विशेष माइक्रो क्रेडिट सुविधा योजना है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना 2020 से सरकार रेहड़ी और पटरी वालों को दस हजार रुपये का लोन देगी। देखिए इसे भी याद रखिएगा, इस योजना के अंतर्गत जो है सरकार जो है रेहड़ी और पटरी वालों को दस हजार रुपये का लोन देगी। विभिन्न क्षेत्रों में वेंडर, हाकर, ठेले वाले, रेहड़ी वाले, ठेली फल वाले आदि सहित 50 लाख से अधिक लोगों को योजना से लाभ मिलेगा। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना उन्हें फिर से काम शुरू करने और अपनी आजीविका कमाने में सक्षम बनाने के लिए एक लंबा रास्ता तय करेगी। देखिए यह पीएम स्वनिधि योजना है जो लॉन्च किया गया 18 जुलाई 2020 को, याद रखिएगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए अगला जो है नई शिक्षा नीति 2020 है। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। नई शिक्षा नीति देखिए 2020 जो है, यह जो लॉन्च किया गया, लॉन्च की तारीख इसका जो है 30 जुलाई 2020 है, तारीख को याद रखिएगा। और देखिए इसका उद्देश्य जो है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 सरकार ने कई बदलाव किए हैं, जैसे कि इस योज-, नई एजुकेशन पॉलिसी से स्कूल से कॉलेज स्तर तक शिक्षा प्रणाली में कई बदलाव आएंगे।
जो आज तक नहीं देखने को मिले। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक के अनुसार नई शिक्षा नीति 2020 में स्कूल एजुकेशन से लेकर हायर एजुकेशन यानी देखिए ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन तक कई बड़े बदलाव किए गए। देखिए जब जो यह नई शिक्षा नीति है जब आई थी तो देखिए तब जो शिक्षा मंत्री जो थे वह रमेश पोखरियाल निशंक थे, लेकिन देखिए बदल गए, अब धर्मेंद्र प्रधान जो है शिक्षा मंत्री हैं, इसे भी याद रखिएगा। आगे हम सब देखते हैं, देखिए आगे लिखा है कि उन्होंने प्रेस वार्ता में बताया कि हायर एजुकेशन के लिए सिंगल रेगुलेटर रहेगा जिसमें लॉ और मेडिकल एजुकेशन को शामिल नहीं किया गया है। नई शिक्षा नीति से उच्च शिक्षा में 2035 तक 50 फीसदी जी ई आर पहुंचने का लक्ष्य रखा है। और देखिए आगे हम सब देखते हैं, नई शिक्षा नीति 2020 में पढ़ाई की रूपरेखा या फिर पाठ्यक्रम, देखिए इससे आप जरूर याद रखिएगा। यह जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखिए जो पाठ्यक्रम तय किया गया है वह five plus three plus three plus four, यानी देखिए ten plus two plus three के स्थान पर five plus three plus three plus four के आधार पर तैयार किए जाएंगे। और देखिए आगे लिखा है कि इसमें अंतिम चार वर्ष नौवीं से बारहवीं शामिल। देखिए जो अंतिम चार वर्ष हैं, देखिए नौ दस ग्यारह बारह, यह जो है नौवीं से लेकर बारहवीं शामिल है। अगर देखिए कोई छात्र या छात्रा कक्षा छः से ही नए कौशल जैसे देखिए कोडिंग, मैनेजमेंट, रिसर्च डेवलपमेंट को सीखना चाहता है तो कर सकता है। आगे देखते हैं और देखिए लिखा है कि इसके साथ ही शारीरिक और मानसिक विकास के लिए एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज को मेन करिकुलम में शामिल किया जाएगा। तो देखिए यह जो है नई शिक्षा नीति 2020, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला हम सब देखते हैं। अगला हम सब देखते हैं, देखिए अगला जो योजना है वह है आत्मनिर्भर भारत अभियान। तो देखिए यह जो लॉन्च किया गया 12 मई 2020 को किया गया, याद रखिएगा इसका जो लॉन्च की तारीख है वह 12 मई 2020 है, इसे आप सब याद रखिएगा। इसका चलिए हम सब उद्देश्य देख लेते हैं। तो देखिए इसका उद्देश्य यह है कि भारत को अब विश्व पटल पर उत्पादक, निर्यात और औद्योगिक क्षेत्र में बढ़ावा देना। और साथ ही देखिए आगे लिखा कि भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 12 मई 2020 रात 8 बजे देश के नाम संबोधन देते हुए आत्मनिर्भर भारत अभियान की शुरुआत करने की बात कही, जिसके तहत कोरोना से लड़ने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज का भी ऐलान किया। आत्मनिर्भर भारत अभियान में आगे हम सब देखते हैं, देखिए आत्मनिर्भर भारत अभियान में प्रधानमंत्री ने देश की आत्मनिर्भरता पर जोर दिया और कहा कि भारत को अब विश्व में उत्पादक और औद्योगिक क्षेत्र में उभर कर आना है। आगे देखिए इस योजना के बारे में लिखा है, यानी इसके बारे में लिखा है कि बता दें कि आत्मनिर्भर भारत अभियान में 20 लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज भारत देश की कुल जीडीपी के 10 प्रतिशत हिस्से से भी अधिक है। कोरोना वायरस के दूसरे चरण में केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 2020 शुरू की गई थी, जिसके लिए एक लाख सत्तर हजार करोड़ के पैकेज का ऐलान किया गया था। इतने ही करोड़ के पैकेज की घोषणा रिजर्व बैंक ने भी करी थी। आत्मनिर्भर भारत अभियान का मुख्य उद्देश्य देखिए, इसका जो मुख्य उद्देश्य है भारत को निर्माण व्यावसायिक हब बनाना है, जहां पर निर्यात के साथ स्वदेशी को भी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना है। तो देखिए यह जो योजना यानी देखिए जो अभियान है आत्मनिर्भर भारत अभियान है, याद रखिएगा यह जो लॉन्च किया गया यह बारह मई 2020 को किया गया। अगला देखिए जो योजना है चौथा है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना 2020। देखिए इसका जो लॉन्च की तारीख है वह 28 अप्रैल 2020 है, इसे याद रखिएगा। यह जो लॉन्च किया गया 28 अप्रैल 2020 को किया गया। देखिए इसका उद्देश्य जो है गांव की संपत्ति पर किसी भी बैंक से मिलेगा लोन। तो देखिए इसका ये उद्देश्य है गांव की संपत्ति पर किसी भी बैंक से मिलेगा लोन। और देखिए आगे लिखा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने 24 अप्रैल 2020 से शुक्रवार को स्वामित्व योजना को लॉन्च कर दिया है। यह सरकारी योजना ग्रामीण क्षेत्रों के विकास को लेकर शुरू की गई है। आगे हम सब देखते हैं, देखिए यहाँ पर आगे लिखा है, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के अनुसार स्वामित्व योजना 2020 से ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के प्रयासों को गति मिलेगी, जिससे देश भर के पंचायती राज संस्थानों में ई गवर्नेंस को मजबूती मिलेगी। पीएम स्वामित्व योजना लागू होने के बाद कोई भी व्यक्ति घर बैठे ही अपनी संपत्ति का ब्यौरा देख सकता है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों के लोग अपनी गांव की संपत्ति के आधार पर बैंक से लोन ले सकते हैं। प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन या पंजीकरण कैसे करना है, इसकी जानकारी लेख में दी गई है। पीएम स्वामित्व योजना 2020-21 से आधुनिक सर्वेक्षण विधियों के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में आबाद भूमि का सीमांकन मैपिंग किया जाएगा, जिससे ग्रामीण लोगों को बैंक से लोन लेने में आसानी हो। और देखिए यहाँ पर आगे लिखा है कि प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना को सफल बनाने के लिए पंचायती राज मंत्रालय, राज्य के पंचायती राज विभाग, राज्य के राजस्व विभाग और सर्वेक्षण विभाग मिलकर काम करेंगे। तो देखिए यह जो योजना है यानी इसका जो जो नाम है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना है। और देखिए यह जो लॉन्च किया गया 28 अप्रैल 2020 को किया गया, इसे याद रखिएगा। अगला देखिए जो योजना है यह है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। देखिए यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है। यह जो लॉन्च किया गया यह 25 मार्च 2020 को लॉन्च किया गया, याद रखिएगा लॉन्च जो किया गया 25 मार्च 2020 को। इसका उद्देश्य चलिए देख लेते हैं हम सब क्या है। तो देखिए उद्देश्य यही है कि कोविड नाइन्टीन से प्रभावित लोगों तक आर्थिक मदद पहुंचाना और महामारी के समय में उनकी मूलभूत जरूरतों का ध्यान रखना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना कोविड नाइन्टीन अथवा कोरोना वायरस से फैली महामारी से प्रभावित लोगों को राहत पहुंचाने के लिए शुरू की गई है। इस योजना के माध्यम से भारत सरकार गरीब लोगों को मुफ्त में अनाज और दालें देंगी। महिलाओं के जनधन खाते में तीन महीने तक पाँच सौ रुपये प्रति महीने जमा किए जाएंगे। स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए बीमा और अन्य कई प्रकार की सेवाएं प्रदान की जाएगी। तो देखिए, यह जो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है जो शुरू किया गया 25 मार्च 2020 को। इसका उद्देश्य हम सब जाने हैं। तो देखिए, आज हम सब इन्हीं योजनाओं तक रखते हैं, यानी आज हम सब कुल पांच महत्वपूर्ण योजना को पढ़े हैं। देखिए, योजना देखिए 200 से अधिक है केंद्र सरकार के द्वारा जो जितने भी 2014 से लेकर अब तक चलाए जा रहे हैं। देखिए, सभी योजनाओं को मैं डेली कवर कराते रहूँगा धीरे धीरे। तो यदि आप सभी योजनाओं को पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।